नमस्कार, Prabhasakshi Podcast में आप सभी का स्वागत है। आज के इस Podcast में हम बात करेंगे भाषा के सवाल पर संविधान सभा में क्या हुआ था। बहस हिंदी को लेकर थी, लेकिन सभी वक्ताओं ने अंग्रेजी में बोला था। तो आइए सुनते हैं आज के इस Podcast को। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर ले, ताकि आप हर रोज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण Podcast सुन सके। लगा रहे प्रेम हिंदी में, पढ़ूं हिंदी, लिखूं हिंदी, चलन हिंदी, चलूं हिंदी, पहनना ओढ़ना खाना। राम प्रसाद बिस्मिल ने दशकों पहले इस भाषा के सुशोभन में इन पंक्तियों का प्रस्तुतिकरण किया था। लेकिन भारत विविधताओं वाला देश है और इस देश के लिए एक कहावत काफ़ी मशहूर है कि कोस कोस पर बदले पानी, चार कोस पर वाणी, मील मील पर बदले सभ्यता, चार मील पर संस्कृति। ऐसे में आज बात हिंदी, हिंदू और हिंदुस्तान की करेंगे। सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा। स्कूल में ये गाने खूब हुए हैं और हम इसी को सुनते हुए बड़े हुए। लेकिन इन दिनों हमारे हिंदुस्तान में हिंदी को लेकर एक बार फिर से विवाद छिड़ गया है। फिर से इसलिए क्योंकि ये विवाद दशकों पुराना है और समय-समय पर पॉपअप करता रहता है। हिंदी को लेकर ताज़ा विवाद की शुरुआत दक्षिण भारतीय फिल्म जगत के अभिनेता Kiccha Sudeep के एक बयान के बाद हुआ है। एक इंटरव्यू में सुदीप ने केजीएफ चैप्टर 2 को अखिल भारतीय फिल्म के रूप में लेबल किए जाने के बारे में पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए दावा किया था कि हिंदी अब राष्ट्रभाषा नहीं है। उन्होंने कहा था कि बॉलीवुड की फिल्मों को भी अन्य भाषाओं में डब करके पैन इंडिया बनाया जा सकता है। यहाँ तक तो सब ठीक रहा, क्योंकि आधे से ज़्यादा आबादी को तो ये भी पता नहीं है कि हिंदी को लेकर अपने इंटरव्यू में Kiccha Sudeep ने क्या कह दिया। लेकिन मामले ने तब तूल पकड़ लिया जब हिंदी फिल्मों के स्टार ajay devgan ने ट्वीट करते हुए सुदीप की आलोचना करते हुए लिखा कि यदि हिंदी राष्ट्रभाषा नहीं है तो कन्नड़ फिल्मों की हिंदी में डबिंग क्यों की जा रही है। हिंदी हमारी मातृभाषा और राष्ट्रभाषा थी, है और रहेगी, जन गण मन। ajay devgan के इस ट्वीट का Kiccha Sudeep ने भी जवाब दिया और कहा, नमस्ते अजय सर, मैं देश की हर भाषा से सम्मान और प्यार करता हूं। इस टॉपिक को यहीं खत्म करना चाहता हूं। मैंने कहा है कि यह लाइनें संदर्भ से पूरी तरह से अलग है। आपको हमेशा प्यार करता हूं और शुभकामनाएं देता हूं। उम्मीद करता हूं कि जल्द मुलाकात होगी।
Kiccha Sudeep ने एक अन्य ट्वीट में लिखा, अजय सर, आपके द्वारा हिंदी में भेजे गए मैसेज को मैं समझ गया, केवल इसलिए कि हम सभी ने हिंदी का सम्मान किया, प्यार किया और सीखा, लेकिन सोच रहा था कि अगर मेरी प्रक्रिया कन्नड़ में टाइप की गई होती तो क्या स्थिति होगी। क्या हम भी भारत के नहीं हैं सर? sudeep kiccha के इस पोस्ट के बाद ajay devgan ने भी ट्वीट किया। ajay devgan ने लिखा, आप दोस्त हैं, गलतफहमी दूर करने के लिए शुक्रिया। मैं हमेशा फिल्म इंडस्ट्री को एक ही माना, हम सभी भाषाओं का सम्मान करते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि हर कोई हमारी भाषा का सम्मान करेगा। दक्षिण के राज्यों में हिंदी को लेकर विवाद कोई नया नहीं है। कुछ महीने पहले गृह मंत्री अमित शाह ने राजभाषा समिति की एक बैठक में कहा था कि हमारे देश में अनेक प्रकार की भाषाएं हैं, कुछ प्रकार की बोलियां हैं। कई लोगों को लगता है कि ये देश के लिए बोझ है। मुझे लगता है कि अनेक भाषाएं और अनेक बोलियां हमारे देश की सबसे बड़ी ताकत है, लेकिन ज़रूरत है कि देश की एक भाषा हो जिसके कारण विदेशी भाषाओं को जगह ना मिले। इस वजह से राजभाषा की कल्पना की गई थी और राजभाषा के रूप में हिंदी को स्वीकार किया गया था। शाह के इस बयान पर साउथ में बवाल हो गया, जैसा कि ajay devgan के हिंदी को राष्ट्रीय भाषा बताने के दौरान देखने को मिला। कर्नाटक के सीएम से लेकर कांग्रेस के नेता तक ने इस पर ऐतराज जताया है। वहीं सूबे के पूर्व सीएम ने तो ट्वीट की पूरी सीरीज के मार्फत हिंदी भाषा के बहाने राजनीतिक तीर भी चला दिए। लेकिन अगर हम बात हिंदी को लेकर ajay devgan और Kiccha Sudeep के किए गए ट्वीट की करें तो दोनों ने ही इसके भारत की राष्ट्रभाषा होने का जिक्र किया। जहां Kiccha Sudeep ने कहा कि हिंदी अब राष्ट्रभाषा नहीं रही, तो वहीं ajay devgan ने इसे भारत की राष्ट्रभाषा बताया। हालांकि सच्चाई ये है कि हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा कभी नहीं रही है। हिंदी देश की राजभाषा है, यानी सरकारी कामकाज में उपयोग की जाने वाली भाषा। हिंदी को राष्ट्रभाषा बनाए जाने को लेकर संविधान सभा में लंबी बहस चली थी। इसे जानने के लिए हमें इतिहास में चलना होगा। भविष्य की भाषा पर क्या होगी? 14-15 अगस्त की दरमियानी रात को जब आधी दुनिया सो रही थी तो हिंदुस्तान अपनी नियति से मिलन कर रहा था। स्याह शब्दों को चीरकर एक सूरज रोशन हुआ और उसी रोशनी में हिंदुस्तान को अपना भविष्य गढ़ना था। लेकिन भविष्य में भाषा क्या होगी? कोस कोस पर बदले पानी, चार कोस पर वाणी। भारत की यही विविधता आज समस्त संसार के लिए आकर्षण का केंद्र बिंदु बनी हुई है। लेकिन ऐसे में आखिर दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी आबादी को भाषा की किस डोर में बांधी जाए और वो डोर कौन सी भाषा में हो, हिंदी, हिंदुस्तानी, अंग्रेजी या फिर कोई और भारतीय जुबान, इसको लेकर सबसे बड़ा सवाल था। लेकिन 1947 में भारत के बंटवारे के बाद तस्वीर बदलने लगी।
आज़ादी से पहले तक जो लोग हिंदुस्तानी को मादरे वतन की ज़ुबान बनाना चाहते थे, वो हिंदी की कस्में खाने लगे। जो हिंदी में हिंद की बुलंदी देखते थे, उन्हें उर्दू से ज़्यादा इश्क होने लगा। ऐसे में संविधान बनाते समय सबसे विवादास्पद मुद्दा भाषा का था। यक्ष प्रश्न यही था कि भारत की राष्ट्रभाषा क्या होगी। संविधान सभा में जिस विषय पर सबसे ज़्यादा विवाद, बवाल और तनाव का माहौल बना, वो राष्ट्रभाषा का सवाल था। भाषा के सवाल पर संविधान सभा में क्या हुआ था? 12 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा की बहस अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की निगरानी में हुई थी। बहस की शुरुआत करते हुए महान स्वतंत्रता सेनानी रघुनाथ विनायक धुलेकर ने की थी। उन्होंने कहा था कि अगर हिंदी को देश की राजभाषा बनाया जाता है तो मुझसे ज़्यादा खुश कोई नहीं होगा। उन्होंने कहा था कि देवनागरी लिपि में हिंदी देश की आधिकारिक भाषा बन गई है। इस पर कुछ सदस्यों ने कहा, अभी नहीं। धुलेकर ने कहा कि तुलसीदास ने हिंदी में लिखा और इसके बाद संत स्वामी दयानंद गुजराती थे, फिर भी उन्होंने हिंदी में लिखा। हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जब कांग्रेस में आए थे तो अंग्रेजी की जगह हिंदी में बात रखी। हिंदी सार्वभौमिक भाषा बन गई है और ये हमारी राष्ट्रीय भाषा की ताकत है। धुलेकर के बयान के बाद बंगाल के जनरल पंडित लक्ष्मीकांत ने अपनी बात रखनी शुरू की। उन्होंने संस्कृत का जिक्र करते हुए कहा कि ये ऐसी भाषा है जो आधिकारिक भाषा भी होनी चाहिए और राष्ट्रीय भाषा भी। हालांकि इसके साथ ही लक्ष्मीकांत ने कहा कि मुझे उनसे कोई झगड़ा नहीं करना है जो हिंदी को राजभाषा के रूप में मान्यता दिलाना चाहते हैं। मेरा प्रस्ताव ये है कि सभी जगहों से हिंदी को आधिकारिक भाषा की जगह संस्कृत को इसका दर्जा दिया जाए। हिंदी के पक्ष और विपक्ष में तर्क। संविधान सभा की बहस में शामिल एस वी कृष्णमूर्ति राव ने अंग्रेजी भाषा की वकालत की और इसके पीछे ये दलील दिया कि दक्षिण की कई भाषाओं के मुकाबले हिंदी बहुत नई है। जनसंघ के संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर्जी का कहना था कि भारत में केवल एक भाषा होगी, ऐसा सोचने वालों से वो इत्तेफाक नहीं रखते। उनका कहना था कि भारत की पहचान विविधता में एकता की है और ज़्यादातर लोग हिंदी को इसलिए स्वीकार कर रहे हैं क्योंकि लोगों की एक बहुत बड़ी संख्या इसे समझती है। सेठ गोविंद दास ने मुखरता से राष्ट्रभाषा के तौर पर हिंदी का समर्थन किया था। उन्होंने कहा था कि लोकतंत्र तभी चल सकता है जब बहुसंख्यक लोगों के मत का सम्मान किया जाए। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने कहा था कि वो इस बात से दुखी हैं कि हिंदुस्तानी का समर्थन केवल इसलिए नहीं किया जा रहा है क्योंकि इसमें उर्दू के शब्द शामिल हैं। उन्होंने उर्दू को देश की भाषा बताया था। मुंशी अयंगर कमेटी।
इस बहस के दौरान जो सबसे अजीब बात लगी, सभी वक्ता चाहे वो हिंदी के पक्ष में बोलने वाले हों या विरोध में, सभी अंग्रेजी में ही बोल रहे थे। खुद संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर प्रसाद भी अंग्रेजी में ही दिशा निर्देश दे रहे थे। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को समाप्त हुई संविधान सभा की बहस से कोई नतीजा नहीं निकला। सर्वसम्मति से एक कमेटी बनाने का निर्णय लिया गया, जो मुंशी आयंगर कमेटी कहलाई। मुंशी आयंगर कमेटी ने संपूर्ण अध्ययन कर संविधान सभा के सामने अपनी रिपोर्ट पेश की। रिपोर्ट में कहा गया कि भारत देश में एक राष्ट्रभाषा अभी स्वीकार नहीं किया जा सकता। मुंशी आयंगर कमेटी एक राजभाषा का प्रस्ताव लेकर आई और कहा कि 15 वर्षों तक हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार कर ये प्रयोग करके कि हिंदी का विस्तार दक्षिण के राज्यों में भी हो। हिंदी के साथ अंग्रेजी को भी देश की दूसरी राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया। इसके बाद अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद ने अपनी भाषण अंग्रेजी में दिया। मैं हिंदी का या किसी अन्य भाषा का विद्वान होने का दावा नहीं करता। मेरा यह दावा नहीं है कि किसी भाषा में मेरा कुछ अंशदान है, किंतु सामान्य व्यक्ति से सामान मैं ये कह सकता हूँ कि आज यह कहना संभव नहीं है कि भविष्य में हमारी उस भाषा का क्या रूप होगा जिसे आज हमने संघ के प्रशासन के रूप में स्वीकार किया है। हिंदी में विगत कई कई बार परिवर्तन हुए और आज उसकी कई शैलियां हैं। पहले हमारा बहुत सा साहित्य ब्रज भाषा में लिखा गया, अब हिंदी में खड़ी बोली का प्रचलन है। मेरे विचार में देश की अन्य भाषाओं के संपर्क से उसका और भी विकास होगा। मुझे इसमें कोई संदेह नहीं है कि हिंदी देश की अन्य भाषाओं से अच्छी अच्छी बातें ग्रहण करेगी तो उसकी उन्नति होगी। मैं हिंदी का या किसी अन्य भाषा का विद्वान होने का दावा नहीं करता। मेरा यह दावा नहीं है कि किसी भाषा में मेरा कुछ अंशदान है, किंतु सामान्य व्यक्ति से सामान मैं ये कह सकता हूँ कि आज यह कहना संभव नहीं है कि भविष्य में हमारी उस भाषा का क्या रूप होगा जिसे आज हमने संघ के प्रशासन के रूप में स्वीकार किया है। हिंदी में विगत कई कई बार परिवर्तन हुए और आज उसकी कई शैलियां हैं। पंद्रह साल बाद क्या हुआ? उन्नीस के आते आते सरकारी कामकाज के लिए अंग्रेजी के प्रयोग का समय पूरा हो गया। ऐसे में अंग्रेजी को हटाने की मांग दोबारा जोर पकड़ने लगी। दक्षिण राज्यों में इसके खिलाफ हिंसक प्रदर्शन भी हुए। फिर सरकार ने उन्नीस में ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट बनाया, जिसके तहत हिंदी के साथ अंग्रेजी को राष्ट्रीय भाषा के रूप में बरकरार रखने का प्रावधान बनाया गया। हालांकि हिंदी को बढ़ावा देने पर जोर दिया गया, लेकिन कोर्ट, विधायी दस्तावेजों और राज्य केंद्र के बीच संचार की भाषा अनिवार्य रूप से अंग्रेजी ही बनी रही। अभी तक ये सिलसिला बरकरार है। सिर्फ भारत में ही नहीं, इन देशों में भी बोली जाती है हिंदी।
वैसे जानकारी के लिए बता दें कि पिछले 40 वर्षों में हिंदी बोलने वालों की संख्या एक सौ इकसठ फीसदी बढ़ी है। इसमें साल 2011 की जनगणना रिपोर्ट के मुताबिक पूरे देश में 44 फीसदी आबादी हिंदी बोलती है। बचे हुए छप्पन फीसदी में 120 भाषाओं को बोलने वाले लोग शामिल हैं। जनसंख्या के हिसाब से देखा जाए तो करीब तिरपन करोड़ लोग हिंदी बोलते हैं। वहीं 14 करोड़ लोगों ने हिंदी को अपनी दूसरी भाषा के रूप में स्वीकार किया है। पिछले 50 वर्षों में हिंदी बोलने वालों की संख्या काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है। साल 1971 में हिंदी बोलने वालों की संख्या महज 20 करोड़ थी, जो कि 2011 में चौवन करोड़ हो गई। हिंदी सिर्फ भारत की ही नहीं, Pakistan, Bhutan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Maldives, Myanmar, Indonesia, Singapore, Thailand, चीन, जापान, ब्रिटेन, जर्मनी, न्यूजीलैंड, दक्षिण Africa, Mauritius, Yemen, Uganda, Trinidad, Tobago और कनाडा में भी बड़ी संख्या में बोली जाती है। बहरहाल, हिंदी भारत में करोड़ों लोगों की मातृभाषा है। हम लोगों के लिए तो रोजगार की भी भाषा है। हम हिंदी में सोचते भी हैं, हिंदी में बात भी करते हैं, काम भी करते हैं और प्रेम भी हिंदी में ही करते हैं, क्योंकि हमारा मन सबसे हिंदी में ही बात करता है। लेकिन कटु सत्य ये भी है कि ऐसे बहुत से दरवाजे हैं दुनिया में जो सिर्फ मे आई कम इन नहीं कह पाने की वजह से नहीं खुल पाते। आज के लिए इतना ही। अगले Podcast में किसी और मुद्दे पर आपको देंगे विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहिए Prabhasakshi के साथ।